नमस्ते सभी को, एक बार फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो में। और जो आज की जो हमारी वीडियो है वो शिव संहिता की लास्ट वीडियो है। इसके बाद शिव संहिता का जो पांचवा पटल है वो समाप्त हो जाएगा, यानी पूरी शिव संहिता जो ग्रंथ है वो उसका जो हमारा सरलीकरण का जो हमने काम लिया था या जो परमात्मा ने सौंपा था वो पूरा हो जाएगा उसके बाद। तो एक अच्छे हर्ष का विषय है कि आज हमारी ग्रंथ पूरी होगी और उसके बाद फिर हम एक लाइव सेशन रखेंगे, उसमें क्वेश्चन आंसर रखेंगे। आपके जो भी संशय हैं, चाहे वो शिव संहिता से संबंधित हों, चाहे वो योग साधना से संबंधित हों, उनको लेंगे और उसके बाद फिर हम एक कुछ दिन बाद हम नए ग्रंथ की शुरुआत करेंगे। और इस बीच में फिर जो बाकी की वीडियो बची हुई हैं, जैसे काम ऊर्जा से संबंधित कुछ वीडियो मैंने बोली थी वो बची हुई हैं, और उनको बाकी को पूरा हम करेंगे। तो आज का जो हमारा अभी समापन की तरफ है हमारा ग्रंथ, तो लास्ट में Bhagwan Shiv कहते हैं, जैसे लास्ट वीडियो में हमने मंत्र साधना के बारे में जाना था, तो Bhagwan Shiv कहते हैं कि एक त्रिपुर नामक स्थान है और वही जो शिव है वही एक परम पद है। जैसे कहा था ना कि एक करोड़ जाप के बाद परम पद प्राप्त कर लेता है साधक। अब यहाँ पर कहा है कि जो परम पद जो प्राप्त कर लेता है, शिव जो है, जो शिव शिवत्व जो प्राप्त करते हैं या शिव जो है वो एक पद का नाम है, वो किसी किसी व्यक्ति का नाम नहीं है, वो किसी देवता का नाम नहीं है, वो एक स्टेज का नाम है। यानी उस शिव के पद को आप भी प्राप्त कर सकते हैं। वो अपनी हाईएस्ट स्टेज का जो नाम है वो शिव है। तो आप ये ना समझें कि शिव कोई दूसरा है, शिव आप ही हैं। आपको आपका खुद से खुद की तरफ जानने का जो रास्ता है वो हठ योग का मार्ग Bhagwan Shiv ने बताया है, और खुद को शिव बनाने की जो कला है वो हठ योग यहाँ कही है। कही है कि ये जो शिव जो पद है ये त्रिपुर नामक स्थान पर है। त्रिपुर नामक मतलब जो हाईएस्ट सबसे ऊपर जो स्थान, जो तीनों नाड़ियों के उससे ऊपर जो उठ ऊपर जो जाके जो स्थान है वो त्रिपुर नामक स्थान है, वहीं पर शिव है, वो पद है, वो आप भी प्राप्त कर सकते हैं। वो एक ऐसा समझ लीजिए एक आपका आपकी लास्ट स्टेज है आपकी गेम की। आपने जो गेम शुरू किया था कर्मों से लेके इस संसार से लेके, अब उसको बिल्कुल विनिंग स्टेज है, वहाँ पर जाके सारा खेल समाप्त हो जाता है। और कहा कि उस अवस्था पर, उस पद पर जाके ना तो आपको कोई दुख रहता है, ना कोई कलेश रहता है, और आप स्वयं में ही स्थित हो जाते हैं, यानी शिव रूपी ही हो जाते हैं। उसके बाद ना कोई जन्म मरण होता है, वो परम मुक्ति या निवा निर्वाण उसको हम कहें या मोक्ष उसको कहें, वो अवस्था आ जाती है।
उसके बाद Bhagwan Shiv कहते हैं कि ये जो भी मैंने हठ योग का जो ज्ञान दिया है, जो इस ग्रंथ में जो ज्ञान है, जो शिव ने जो ज्ञान दिया है, वो परम ज्ञान और वही गुप्त और रहस्य और सबसे सर्वोच्च ज्ञान है कि उससे आगे कुछ भी नहीं है, वो अल्टीमेट है। उसके बाद कहा है कि जो साधना, जो साधक मोक्ष को चाहने वाले हैं उनको चाहिए कि वो इस पूरे ग्रंथ का अध्ययन करें और उसका पालन करें और इस ज्ञान को गुप्त रखें। यानी विद्वान विद्वानों को भी कहा है और साधकों को भी कहा है कि या तो आप इसका इसका पालन भी करना है, इसको पढ़ना भी है, और पढ़ने मात्र से भी मुक्ति हो जाती है। अब यहाँ पर थोड़ा सा मिसकंसेप्शन आ जाता है हमारे शास्त्रों में। अब ये चीज़ थोड़ी सी मैं हाईलाइट कर रहा हूँ कि लिखा जाता है कि इसके पढ़ने मात्र से मुक्ति हो जाती है। अब मुक्ति होने का मतलब ये होता है कि सिर्फ पढ़ने से मुक्ति नहीं होगी। ये कहने का अर्थ ये है, यहाँ पर ये अर्थ आपको लेना चाहिए कि जब आपको किसी दिल्ली से मुंबई जाने का रास्ता अगर पता चल गया तो आधा सफ़र तो आप समझ लीजिए तय हो ही गया, क्योंकि आपको पता चल गया कि क्या-क्या करना और क्या-क्या अवस्थाएं आएंगी, क्या-क्या स्टेजेज आएंगी, क्या पड़ाव आने हैं, किस प्रकार चलना है। तो वो कहा जा सकता है कि वो सफ़र हाँ एक टाइप से आपने तय कर ही लिया ऑलमोस्ट, बस उस पर चलना बाकी है। लेकिन मिसकंसेप्शन यहाँ पर ये हो जाता है कि हम हमारे हर शास्त्र में लिखा होता है, गीता में भी यही लिखा होता है, श्रीमद् भागवत में भी यही लिखा होता है। लेकिन यहाँ जब बात आती है तो जो आम आदमी है वो उसको समझता है कि इसके पढ़ने से ही कुछ हो जाने वाला है। वो ठीक ऐसा ही है जैसे दिल्ली से मुंबई का आपको मैं मैप दे दूं और मैं कह दूं अगर ये मैप आपने सीख लिया तो आप समझो दिल्ली से मुंबई पहुंच गए। इसको इस प्रकार से समझना चाहिए। जैसे मान लो मैं आपको एक दिल्ली से मुंबई का रास्ता बताऊं कि आप दिल्ली हैं अभी और मुंबई पहुंचना आपका निवाण यानी मोक्ष है, और मैं आपको एक रास्ता दे दूं कि ये मैप लो और इसको आपने अगर फॉलो कर लिया तो आप समझो पहुंच गए। तो ये इसका जो अर्थ है वो इस प्रकार लेना चाहिए। अब आप सुबह उठ के हर रोज़ शिव संहिता पढ़ना शुरू कर दो, इसको श्लोक पढ़ना शुरू कर दो, शिव संहिता के आप पाठ करवा करवाना शुरू कर दो। उससे क्या होगा, एक एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाएगा, आपको रास्ता याद हो जाएगा, आपके आपको आपके अंदर एक भूमिका तैयार हो जाएगी उस रास्ते पर चलने की, एक संस्कार होंगे कहीं वो जागृत हो जाएंगे, लेकिन उससे आप पहुंचेंगे नहीं। इस चीज़ का ध्यान रखें। गीता पढ़ने से आप कहीं नहीं पहुंचने वाले। अब मुझे नहीं पता बाकी, अब जैसे मैं किसी पर कमेंट नहीं कर सकता, लेकिन ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है और मेरे गुरु ने यही सिखाया है कि आप पढ़ने से नहीं पहुंचेंगे, पढ़ने से एक एनवायरनमेंट क्रिएट होगा, पढ़ने से एक माहौल क्रिएट होगा, एक माइंड प्रोग्रामिंग हो जाएगी कि हाँ इस रास्ते पर चलना है, गोल सेट हो जाएगा आपका, फिर उस गोल पर चलना पड़ेगा। पहले श्लोक में कहा है कि इसके पढ़ने से मुक्ति हो जाती है, उसके बाद फिर कहा है, अगले श्लोक को फिर लोग पढ़ते नहीं या फिर सुनी सुनाई बात पर यकीन करते हैं। आगे कहा है कि जो क्रिया करेगा, यानी जो क्रियावान है, वही पहुंचेगा। मतलब सिद्धि उसी को प्राप्त होगी, मोक्ष उसी को प्राप्त होगा जो इन अभ्यास जो इसमें दिए हुए हैं उनको करेगा। ये इसमें साफ-साफ कहा है। पहले कहा है पढ़ने से ही एक टाइप से मुक्ति होगी समझो, उसके बाद फिर कहा है कि जो क्रिया करेगा, जो क्रियावान है, यानी जो कर्म करने में विश्वास करता है और इन सारे अभ्यासों का को करेगा, वही मोक्ष को प्राप्त करेगा। और एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है गुरु के लिए भी और शिष्य के लिए भी। कहा है कि इस ज्ञान को गुप्त रखा जाए। ये जो ज्ञान है अगर ये प्रकाशमान रहेगा, यानी बाहर लोग, लोगों के सामने रहेगा, तो ये जो शक्तिहीन हो जाएगा। और ये ज्ञान गुप्त तरीके से ट्रांसफ़र किया जाएगा गुरु शिष्य परंपरा के द्वारा, गुप्त तरीके से अभ्यास किया जाएगा इसका, तो यह हमेशा शक्तिशाली रहेगा और जागृत रहेगा, ऐसा इसमें कहा गया है। अब आज के दिन जो हम योग कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा प्रचार प्रसार कर रहे हैं, या ये समझिए मैं भी इसको बोल रहा हूँ, तो सिस्टम से तो नहीं बोलना चाहिए, लेकिन अब ये बिल्कुल लुप्त ना हो जाए तो इस इमरजेंसी में मैं भी इस बारे में बात कर रहा हूँ, हमारे बड़े-बड़े गुरु भी इस बारे में बात कर रहे हैं, एक आम आदमी तक पहुँचा रहे हैं। अब तो बात सर्वाइवल की आई हुई है, अदरवाइज इसको ऐसे बताने से मना किया हुआ है। और कहा है कि जितना गुप्त रखेगा, एक साधक जब हठ योग की साधना करता है या योग का कि इसमें जितने भी बताए गए अभ्यास हैं उनको अगर गुप्त रखेगा तो शक्तिशाली रहेंगे, हमेशा हमेशा वो काम करते रहेंगे, एक्टिवेट रहेंगे, उसका जो प्रभाव बताया है वही होगा। अगर वो किसी से डिस्कस करता है व अपनी नेम फेम के लिए उनका उपयोग करता है तो फिर वो जागृत नहीं रहेंगे और वो इसमें साफ-साफ लिखा वो काम नहीं करेंगे। तो ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी Bhagwan Shiv ने बिल्कुल लास्ट में एक गुरु और शिष्य के लिए दी हुई है। उसके बाद के श्लोक में कहते हैं कि जो साधुजन इस विद्या का उपदेश करते हैं वो भी मुक्त हो जाते हैं। मतलब इसका जो इस ज्ञान को दूसरों को सिखाते हैं, जो एक सिस्टम है उसको सीखते हुए, उसकी मर्यादा को रखते हुए, तो वो खुद भी उनकी उनको भी उसका फल मिलता है, वो भी मुक्त हो जाते हैं। और जो सुनता है और उसका अभ्यास करता है वो भी मुक्त हो जाता है। ये इस ग्रंथ की, इस विद्या की, इस शिव की महाविद्या की महिमा है। और सबसे लास्ट में कहा है कि आप अपने परिवार के बीच में रहते हुए, अपने बच्चों के बीच में रहते हुए, अपने सारे संसारिक काम को करते हुए जो भी मिल रहा है उसमें जो संतोष रखता है, जो उसमें उसके लिए उसमें संतोष रखता है, कर्मों में निर्लिप्तता रखता है, एक माध्यम की तरह काम करता है, जैसे बताया था जो कि ईश्वर के प्रति समर्पण भाव रख के अपने कर्तव्य की तरह काम करते हुए हठ योग की साधना करता है, उसको गुप्त रखते हुए, वैसा गृहस्थ साधक भी मुक्त हो जाता है। और ये भी कहा है कि राजा इत्यादि जो लोग हैं वो भी, मतलब जो बहुत संसार से ही घिरे हुए हैं चारों तरफ से, वो भी मंत्र साधना के द्वारा, जो मंत्र का रहस्य बताया है, मंत्रों का अभ्यास बताया है, उसके द्वारा वो भी मोक्ष या मुक्ति को प्राप्त कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप सिर्फ फुल टाइम योगी बनेंगे तो ही आपको मुक्ति प्राप्त होगी। गृहस्थ के लिए भी करने के लिए कहा है, बस अपने कर्मों में निर्लिप्तता, एक कर्तव्य की तरह अपने कामों को करने के लिए बोला है। और बहुत वो एक जितना मिले उसके उसमें संतोष रखने के लिए कहा है कि बिल्कुल वो कहते हैं ना, क्लब 99 के चक्कर में ना पड़ना, बस वो कि और एक और एक और एक और, उसमें तो फिर आप नहीं कर पाएंगे, लेकिन जितना हो रहा है उसमें संतोष रखते हुए हठ योग की साधना करना, यानी इसमें से जो भी आपके लिए उपयुक्त है उन साधनाओं को अपना के उनका अभ्यास करना, और वो भी गुप्त तरीके से, बिना दूसरों के सामने बहुत ज़्यादा जिक्र किए, बहुत ज़्यादा बिना कि अपनी पब्लिसिटी के, चुपचाप जब अभ्यास करता है उसको अवश्य ही सिद्धि प्राप्त होती है, मोक्ष प्राप्त होता है। और जो बहुत ऐसे लोग हैं जो सिर्फ परिवार ही नहीं, अब जैसे राजा इत्यादि, राजा इत्यादि का मतलब जो बड़े-बड़े मंत्री हैं, अब उनके सिर्फ परिवार नहीं होता, हज़ारों हज़ार लोग उनसे मिलने के लिए आते हैं। वैसे लोगों के लिए भी कहा है कि मंत्र का अभ्यास अगर वो उस प्रकार के लोग भी करते हैं तो वो भी मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। वो सबके लिए सर्वसुलभ बना दिया Bhagwan Shiv ने, सबके लिए अलग-अलग तरीके दे दिए, आइडिया दे दिए, सबके लिए मर्यादा दे दी। और इस प्रकार से ये जो शिव संहिता जो ग्रंथ है वो समाप्त होता है आज के दिन। और ये पूरा ज्ञान गुप्त है, गूढ़ है। इसको बार-बार आप शिव संहिता ग्रंथ को खरीद सकते हैं, पढ़ सकते हैं और उसको अप्लाई कर सकते हैं। कुछ आइडिया मैंने जो अपनी तुच्छ बुद्धि से जो मुझे समझ में आया वो मैंने आपको देने की कोशिश की है। इसके अलावा भी आप किसी और एक्सपर्ट से सीख सकते हैं, और बड़े बड़े गुरु से सीख सकते हैं, और अच्छे से पढ़ सकते हैं, खुद का स्वाध्याय कर सकते हैं। जब आप ईश्वर प्रणिधान के साथ, यानी जब समर्पण भाव के साथ, जब परमात्मा को गुरु मान के आप कोई भी पुस्तक पढ़ते हैं तो उसका असली ज्ञान आपको प्राप्त होता है। ऐसा नहीं है अगर आप मैकेनिकल पढ़ते हैं तो आपको वो ज्ञान प्राप्त नहीं होता है। जब हम किसी भी ग्रंथ को पढ़ते हैं तो सबसे पहले हमारे धर्मशास्त्रों में क्या बताया कि जब हम किसी ग्रंथ को पढ़ते हैं तो उसको माथे से लगाया जाता है, उससे प्रार्थना की जाती है कि आपके अंदर जो ज्ञान है वो मुझे, मेरी बुद्धि प्राप्त कर सके उस गूढ़ ज्ञान को, उसकी प्रार्थना आपको करनी चाहिए। और एक समर्पण भाव के साथ, एक इनोसेंट माइंड के साथ, एक न्यूट्रल माइंडसेट के साथ, अपने पूर्वाग्रह और धारणाओं से मुक्त होके इस कोई भी धार्मिक ग्रंथ है या जो आध्यात्मिक ग्रंथ है उसका अध्ययन करना चाहिए। और ग्रंथ का मतलब वो है जो शास्त्र हैं हमारे। ग्रंथ का मतलब ये नहीं है जो आजकल जो गुरुओं की जो किताब आप पढ़ते हैं वो ग्रंथ नहीं है। अब जैसे मैं अपनी कोई किताब लिख दूँ वो ग्रंथ नहीं होगा, वो ग्रंथ नहीं होगा, वो ठीक है, मैं, मैं मैंने मान लीजिए शिव संहिता पे किताब लिख दी तो वो ग्रंथ नहीं माना जाएगा। ग्रंथ वो है जो ओरिजिनल टेक्स्ट है, जैसे हठ योग के जो ओरिजिनल हठ योग प्रदीपिका, घेरंड संहिता, योग की योग सूत्र है, तो उस ये शिव संहिता है, ऐसे ये ओरिजिनल जो टेक्स्ट हैं ये ग्रंथ हैं, ये शास्त्र हैं। अब जैसे मैंने अपने कोई विचार लिख दिए वो भी आप पढ़ सकते हैं अंडरस्टैंडिंग के लिए, लेकिन वो ग्रंथ नहीं है। रिस्पेक्ट उनमें भी आप रखें, लेकिन शास्त्रों के लिए तो खासकर उनको बहुत रिस्पेक्ट देने की, बहुत केयरफुली रखने की और बहुत प्रार्थना के साथ पढ़ने और ध्यान उन पर चिंतन करने की आपको आवश्यकता होती है। अब अगर मान लीजिए इसी ग्रंथ को मैं दोबारा से पढ़ने की कोशिश करूं, दोबारा से मैं इसको फिर से एक्सप्लेन करना शुरू करूं, तो ये सौ प्रतिशत पूरी की पूरी संभावना ये है कि सेम चीज़ें होंगी, सेम श्लोक होंगे और वही चीज़ें अलग-अलग तरीके से समझ में आएंगी। मतलब उसमें अभी जो हमने एक एसेंस निकाला है, जैसे गन्ने को होता है ना, गन्ने का जूस आपने निकालते हुए देखेंगे तो गन्ना एक बार लगता है कि पूरा जूस निकल गया, फिर उसको डालते हैं, फिर उसमें से उतना ही जूस निकल जाता है। तो इसी प्रकार हमारे ग्रंथ हैं। इसलिए ये सारी विद्या पहले गुरुकुल में होती थी, ये कोई यूट्यूब पे नहीं होती थी, कोई इंटरनेट में नहीं होती थी, लेकिन ये गुरुकुल में होती थी और इसको फुल टाइम पढ़ने के लिए एक समय दिया जाता था जीवन का कि ये ग्रंथ समझने पड़ेंगे। और उसको पढ़ाने के लिए भी कोई मेरे जैसे गुरु नहीं होते थे, एक्सपर्ट गुरु होते थे जो जिन्होंने उन चीज़ों को अपने जीवन में धारण किया है। अब तो ये देश काल परिस्थितियों के हिसाब से, समय के हिसाब से हम कर रहे हैं, जो भी हमारे हम हाथ पैर मार रहे हैं, आप समझने की कोशिश कर रहे हैं, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन सही मायने में ना तो मैं इसको समझाने के योग्य हूँ और ना ही आप इसको समझने के योग्य हैं, क्योंकि ऐसे ऐसे नहीं है। मैं देखता हूँ कि जो भी वीडियो है शिव संहिता की, कोई कोई पाँच मिनट देखता है, कोई चार मिनट देखता है, वो जो कंसंट्रेशन यानी जो अवेयरनेस का जो स्पैन है वो बहुत छोटा सा हो गया है, वो देख ही नहीं पा रहे, तो इस ज्ञान को ग्रहण भी नहीं कर पाते हैं। तो एक टाइप से देखा जाए तो अगर शास्त्रों के मा, की माने तो ये फिर चीज़ होनी नहीं चाहिए, लेकिन अब क्योंकि बिल्कुल करो या मरो की स्थिति में है, तो फिर जितना हो सकता है उतना मैं कर रहा हूँ, जितना हो सकता है आप उतना आप करने की कोशिश कर रहे हैं, और यही देश काल परिस्थिति के हिसाब से है। कल किसी ने वीडियो में, जो मंत्र वाली वीडियो थी, उसमें कमेंट में कहा था कि जो बड़े-बड़े गुरु हैं या बड़े-बड़े मठाधीश हैं वो तो ओम के जाप के लिए मना करते हैं, अधिकारी होना चाहिए, पाप होता है।
वो मुझे भी पता है कि ऐसा होना चाहिए। वो गायत्री मंत्र भी ऐसे हर किसी को नहीं करना चाहिए। फिर क्या करें, हम बिल्कुल इमरजेंसी सिचुएशन में हैं। अगर हम उतने रिस्ट्रिक्शंस लगा देंगे तो ये ग्रंथ दो चार साल बाद आपको मिलना ही मुश्किल हो जाएगा, दुर्लभ हो जाएगा। अब भी आप सर्च करेंगे तो, अभी मैंने एक नई पुस्तक ऑर्डर की है ऑनलाइन, गोरख संहिता के नाम से है। अगर मैं कोई और मॉडर्न किताब ऑर्डर करता तो अमेज़न की जो डिलीवरी हो नेक्स्ट डे हो जाती है। अभी 20-25 दिन तो हो चुके हैं उसको ऑर्डर किए, अभी वो पता नहीं आएगी कि नहीं आएगी। वो असली मिलती ही नहीं है, मिलती हैं तो फिर वो डुप्लीकेट या फिर मैनिपुलेटेड मिलती हैं। वो तो जो मैनिपुलेटेड ग्रंथ हैं वो मिल जाते हैं, वो तुरंत के तुरंत मिल जाते हैं, अगले दिन ही आपके घर पहुंच जाएंगे। लेकिन जो असली टेक्स्ट है, असली ओरिजिनल टेक्स्ट है, अच्छे राइटर का जो टेक्स्ट है, जहाँ मैनिपुलेशन नहीं की गई, वो भी वो ढूंढना थोड़ा मुश्किल काम है, उसके लिए रिसर्च करना पड़ता है। अगर हमने इसको अभी डिस्कस नहीं किया, हमने मर्यादा रखी है, Bhagwan Shiv की ही बात का हम उल्लंघन कर रहे हैं कि इसको हम यूट्यूब पर बता रहे हैं, जनसाधारण को बता रहे हैं। अगर हम नहीं करेंगे तो क्या होगा, थोड़े दिन में इसको कोई जानेगा भी नहीं। तो ये पाप ही सही, लेकिन ये पाप हम कर रहे हैं ताकि थोड़ा सा तो कहीं बीज पड़े, किसी के अंदर संभावना हो तो वो जाग जाए, या इस, इस हमारी इस ज्ञान को, हमारी इस विद्या को सुरक्षित कर सके। तो यही हमारा प्रयास है। तो इन सारी वीडियोज़ में जुड़े रहने के लिए सबका धन्यवाद मैं करता हूँ अपने दिल से। और क्वेश्चन आंसर सेशन एक रखेंगे हम जल्दी ही, आपको यूट्यूब की कम्युनिटी पोस्ट भी डाल दूंगा और ग्रुप जो Fit Yogis कम्युनिटी है उसमें भी डाल दूंगा, आप सबको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो उसमें आपके पास इस ग्रंथ से रिलेटेड, शिव संहिता से संबंधित कुछ अगर हैं चीज़ें ऐसी जो मैं बता सकूं तो मैं कोशिश करूंगा। आपको सवाल पूछिएगा, आप लिख के रख लीजिएगा या मेरे पास भेज दीजिएगा या फिर लाइव सेशन में जुड़ के पूछ लीजिएगा। तो एक, एक क्वेश्चन आंसर का सेशन हम रखेंगे और फिर हम उसके बाद नेक्स्ट वीडियो की जो सीरीज़ हमारी बची हुई है वो वीडियो कंप्लीट करेंगे। उसके बाद फिर कौन सा ग्रंथ होने वाला है वो एक बार देखते हैं, जो आप सब समझ पाएँ। अब चीज़ें कई बार क्या होता है बहुत गूढ़ हो जाते हैं। अगर आपको, आपको कोई ऐसा सजेशन है जो आपको लगता है कि ऐसी इस ग्रंथ मेरी नज़र में नहीं है कि ये होना चाहिए, तो वो भी आप बता सकते हैं, मुझे सजेस्ट कर सकते हैं। जितना मुझे समझ में, अगर मेरी, मेरे माइंड में वो हो पाएगी वो नॉलेज कैप्चर, तो फिर मैं उसको कोशिश करूँगा। अब जैसे योग मैंने पढ़ा हुआ है, योग के मैंने विभिन्न आयाम पढ़े हुए हैं, योग की मैंने शिक्षा भी ग्रहण की हुई है, योग में मैं आचार्य भी हूँ, तो इसको मैंने पढ़ के समझा दिया। अब मेरे को कोई पुराण आप दे देते तो मैं नहीं कर पाता उसको, क्योंकि वो किस माइंडसेट से पढ़ना होता है और किस लेवल पर जाना होता है उसके लिए वो अलग चीज़ है।
जो पुराणिक पौराणिक जो ज्ञान है वो मुझे बिल्कुल भी नहीं है। मुझे योग वाला ज्ञान है, मुझे थोड़ा बहुत दर्शन वाला ज्ञान है, थोड़ा बहुत उपनिषद और वेद वाला ज्ञान है। जो पौराणिक ज्ञान है, जो मैंने कोई पुराण पढ़े नहीं कभी, तो उनको मैं एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगा, ना ही मैं उनको पढ़ने का फिर अधिकारी हो पाऊँगा। मैं कुछ का कुछ बताऊँगा तो वो चीज़ ठीक नहीं है। तो ग्रंथ ऐसा ही रहेगा जो योग से संबंधित हो, आत्मोत्थान से संबंधित हो। और दूसरा बेनिफिट ये है कि योग के ग्रंथ का कि इसमें कोई धर्म संप्रदाय और वो चीज़ें जो हैं थोड़ा सा मैं अवॉइड करता हूँ। ठीक है, मैं सनातन धर्म को मानता हूँ, लेकिन मैं इस टाइप से मैं ऐसा नहीं है कि मैं किसी दूस मेरे लिए इंसान जो है वो इंसान ही है, वो किसी भी धर्म का। योग जो है वो धर्म निर, निरपेक्ष है एकदम से, कोई भी कर सकता है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, इसमें कोई भी बात ही नहीं की, की गई कि ये सनातन के लिए है, ये सबके लिए है। जो इंसान है जिसके अंदर सात चक्र हैं, जिसके अंदर नस नाड़ियाँ हैं, शरीर है, सब कर सकते हैं साधना को। तो इस प्रकार से भी मेरे लिए ये थोड़ा सा मेरे माइंडसेट के हिसाब से आसान रहता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। कोई भी सुझाव हो, कोई भी कमेंट हो, कोई पुस्तक का सुझाव हो या और कोई कमी रही हो, कोई सजेशन देना हो, तो वो आप सबके आप सुझाव जो है आमंत्रित हैं। और क्वेश्चन आंसर सेशन में आप अपने सवाल पूछ सकते हैं, जल्दी ही हम रखेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। मेरी बातों को ध्यान से सुना, सबका धन्यवाद, सबका नमस्ते। ओम शांति शांति शांति।